जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू। आज स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Shikhar पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो वीडियो को पूरा देखिए और सारे क्वेश्चनों के आंसर आपको आने चाहिए। तो पहला क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित में कौन एक नगर नदियों के संगम पर स्थित है? टिहरी, हरिद्वार, श्रीनगर या फिर कीर्ति नगर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Tehri. Tehri आपका बसा है नदियों के संगम पर। तो कौन कौन सी नदियां हो जाएंगी? भागीरथी और भिलंगना। और टिहरी का पुराना नाम गणेश प्रयाग या धनुष तीर्थ, ये टिहरी के अन्य नाम हो जाएंगे। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है धनुष तीर्थ किसका नाम है या धनुष तीर्थ को किस नाम से जाना जाता है, ऐसे टिहरी आपका आंसर हो जाएगा। और टिहरी नगर की स्थापना 28 दिसंबर 1815 को सुदर्शन शाह द्वारा की गई थी। 1815 को सुदर्शन शाह द्वारा की गई थी टिहरी नगर की स्थापना। और टिहरी गढ़वाल एक को उत्तर प्रदेश में शामिल किया गया 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, या टिहरी गढ़वाल एक पृथक जनपद बनाया गया, उत्तर प्रदेश का 50वां जिला बनाया गया टिहरी को, तो याद रखिएगा। और इसी के अलावा जो टिहरी है, टिहरी बांध, उसे स्वामी राम तीर्थ के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वहाँ पर स्वामी राम तीर्थ ने 1906 में दीपावली के दिन जल समाधि ली थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। और टिहरी का जो क्षेत्रफल है वो है आपका तीन हजार छः सौ बयालीस, तीन हजार छः सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर है टिहरी का क्षेत्रफल। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, सूची क को सूची ख के साथ सुमेलित कीजिए। एक तरफ भौगोलिक स्थिति और दूसरी तरफ नगर दिए हैं। पर्वतीय कटक पर स्थित और घाटी नगर नदी के संगम पर और द्वार नगर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला आपका है पर्वत कटर पर स्थित, तो ये हो जाएगा आपका लैंसडाउन। और घाटी नगर ये आपका हो जाएगा विकास नगर। और नदी के संगम पर ये हो जाएगा आपका विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग आपका बसा है नदियों के संगम पर अलकनंदा और पश्चिमी धौली गंगा। और द्वार नगर हो जाएगा आपका कोट द्वार। अगला क्वेश्चन, सूची क को सूची ख के साथ सुमेलित यहाँ भी करना है, तो इसी तरह हम देखेंगे जैसा हमने पहला क्वेश्चन देखा था। तो यहाँ पर पहला है, यहाँ पर कूट पर स्थित नगर, कूट पर स्थित नगर कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका रानीखेत। दूसरा, घाटियों में स्थित नगर कौन सा है? घाटियों में स्थित नगर है आपका नैनीताल। और नदी वेदिकाओं पर स्थित नगर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा उत्तरकाशी। उत्तरकाशी नदी वेदिकाओं पर स्थित नगर है और नदियों के संगम पर स्थित नगर हो जाएगा आपका टिहरी। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने किसे मिनी स्विट्जरलैंड कहकर पुकारा? कौसानी, नैनीताल, बद्रीनाथ या फिर पिथौरागढ़? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कौसानी। अगला क्वेश्चन है, पहाड़ों की रानी किस नगर को कहा जाता है? पहाड़ों की रानी किस नगर को कहा जाता है? मसूरी, देहरादून, अल्मोड़ा या फिर पिथौरागढ़? इसका राइट आंसर हो जाएगा Mussoorie, option number A. Mussoorie को पहाड़ों की रानी कहा जाता है और पहाड़ों का राजा कहा जाता है चकराता को। चकराता को पहाड़ों का राजा कहा जाता है। और मसूरी को दोस्तों गंगोत्री व यमुनोत्री का प्रवेश द्वार भी कहते हैं। गंगोत्री और यमुनोत्री का प्रवेश द्वार भी कहते हैं मसूरी को। और इसी के अलावा मसूरी दोस्तों, मसूरी की सबसे ऊंची चोटी है लाल टिब्बा। लाल टिब्बा मसूरी की सबसे ऊंची चोटी है। दूसरी ऊंची चोटी है गनहिल पहाड़ी। गनहिल पहाड़ी है दूसरी ऊंची चोटी। और देहरादून से मसूरी सड़क मार्ग का निर्माण कब हुआ? तो ये हुआ था आपका 1920 में। 1920 याद रखिएगा। और मसूरी शहर के संस्थापक कौन थे? तो Irish cap, captain Young, Irish अफसर कैप्टन यंग। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का कौन सा नगर छोटा कश्मीर के रूप में विख्यात है? रानीखेत, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ या मसूरी? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Pithoragarh. Pithoragarh को छोटा कश्मीर कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। और पिथौरागढ़ को अल्मोड़ा से अलग होकर अलग करके जिला कब बनाया गया? तो जिला बनाया गया 24 फरवरी 1960 को, 24 फरवरी 1960 को। और पिथौरागढ़ की स्थापना राजा पिथौरा या पिथ प्रीतम शाही ने की। और पिथौरागढ़ में ही है आपका सिमलगढ़ दुर्ग, जो कि गोरखों ने बनाया था सिमलगढ़ दुर्ग। और अंग्रेजों ने इसे नाम दिया था लंदन फोर्ट का। लंदन फोर्ट का नाम दिया था अंग्रेजों ने सिमलगढ़ दुर्ग को, जो कि गोरखों ने बनाया था। और पिथौरागढ़ का प्राचीन नाम दोस्तों शोर है, शोर याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन, गंगा द्वार के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो ऑप्शन है देहरादून, हरिद्वार, पूर्णागिरी या मसूरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हरिद्वार को जाना जाता है गंगा द्वार के नाम से। अगला क्वेश्चन है, किस नगर को द्वार नगर नहीं कहा जाता है? किस एक नगर को द्वार नगर नहीं कहा जाता है? ऋषिकेश, कालसी, कोटद्वार या फिर हल्द्वानी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हल्द्वानी, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड राज्य में वन नगर किसे कहा जाता है? देहरादून, नैनीताल, रानीखेत या फिर पौड़ी गढ़वाल। वन नगर किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देहरादून, ऑप्शन नंबर ए। और सबसे ज़्यादा वन जो पाए जाते हैं वो हो जाएगा आपका पौड़ी गढ़वाल। प्रतिशत के मामले में आपका नैनीताल पहले नंबर पर आएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रवेश द्वार किस नगर को कहा जाता है? उत्तराखंड का प्रवेश द्वार कहा जाता है दोस्तों हरिद्वार को। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, गढ़वाल का स्वर्ग द्वार, गढ़वाल का स्वर्ग द्वार किसे कहा जाता है? हर की पौड़ी, पौड़ी गढ़वाल, केदारखंड या नैनीताल। इसका राइट आंसर हो जाएगा केदारखंड, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित किस बुग्याल को गढ़वाल का स्विट्जरलैंड कहा जाता है? औली गुरसो बुग्याल, चौपता बुग्याल, कल्पनाथ का बुग्याल या दयारा बुग्याल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चौपता बुग्याल को कहा जाता है गढ़वाल का स्विट्जरलैंड। अगला क्वेश्चन, कुमाऊं का बारदोली किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सल्ट क्षेत्र को। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। और गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है गुजड़ू, गुजड़ू को कहा जाता है गढ़वाल का बारदोली और कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है सल्ट क्षेत्र को। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड राज्य में गढ़ केसरी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा को गढ़ केसरी नाम से जाना जाता है। और कुमाऊं केसरी नाम से जाना जाता है बद्रीदत्त पांडे को, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, गढ़वाल का हातिम ताई नाम से किसे पुकारा जाता है? गढ़वाल का हातिम ताई नाम से किसे पुकारा जाता है? तो ये पुकारा जाता है Kunwar Singh Negi. Option number A बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी कहकर किसे संबोधित किया जाना जाता है, किसे किया जाता है? गढ़वाल झांसी की रानी कहकर किसे संबोधित किया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तीलू रौतेली को। तीलू रौतेली को गढ़वाल की लक्ष्मीबाई या झांसी की रानी कहकर संबोधित किया जाता है। और तीलू रौतेली का जन्म दोस्तों पौड़ी गढ़वाल के गुराड़ गांव में हुआ था। पौड़ी गढ़वाल के गुराड़ गांव में हुआ था और इनका पूरा नाम तिलोत्तमा देवी था। तिलोत्तमा देवी इनका पूरा नाम। और दोस्तों इनके पिता का नाम भूप सिंह गोरला था। भूप सिंह गोरला इनके पिता का नाम था, जिनका जो कि सराय खेत के युद्ध में मारे गए थे। सराय खेत के युद्ध में मारे गए थे इनके पिता भूप सिंह गोरला। और 8 अगस्त को दोस्तों, 8 अगस्त को तीलू रौतेली जयंती मनाई जाती है। तीलू रौतेली जयंती मनाई जाती है 8 अगस्त को। और तीलू रौतेली की घोड़ी का नाम जरूर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो बिंदुली तीलू रौतेली का घोड़ा घोड़ी का नाम था। और इनकी दो सहेलियां थी, बेलू और देवली। बेलू और देवली इनकी सहेलियों का नाम था। तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। और पौड़ी के वीरों खाल में दोस्तों तीलू रौतेली की मूर्ति है। तीलू रौतेली की मूर्ति है पौड़ी के वीरों खाल में। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड की किस महिला को अल्मोड़ा की बेटी तथा पाकिस्तान की बहू के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है option number A, Iron Pant. अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड की किस महिला को बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है? बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है, तो ये जाना जाता है मधुमिता बिष्ट। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। मधुमिता बिष्ट को बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है। और हंसा मनराल दोस्तों ये द्रोणाचार्य पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला हो जाएंगी आपकी। और मधुमिता दो, बिष्ट दोस्तों इन्हें दो 2006 में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। 2006 में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था मधुमिता बिष्ट को। और 1982 में मधुमिता बिष्ट को अर्जुन पुरस्कार दिया गया। अर्जुन पुरस्कार मधुमिता बिष्ट को कब दिया गया? 1982 में। और 2006 में पद्मश्री। तो बैडमिंटन क्वीन के नाम से इन्हें जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हम देखेंगे यहाँ पर, कुमाऊं के गांधी नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है option number D, Devaki Nandan Pandey. Uttarakhand का गांधी इंद्रमणि बड़ौनी और कुमाऊं का गांधी देवकी नंदन पांडे और पहाड़ का गांधी तो ये हो जाएंगे आपके जसवंत बिष्ट। अगला क्वेश्चन, कुर्मांचल केसरी नाम से किसको जाना जाता है? कुर्मांचल केसरी नाम से किसको जाना जाता है? तो ये जाना जाता है बद्रीदत्त पांडे को। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। और बद्रीदत्त पांडे को ही दोस्तों अंग्रेजों ने कहा था राजनैतिक जानवर। तो ब्रिटिश सरकार ने राजनैतिक जानवर की संज्ञा किसे दी थी? तो ये बद्रीदत्त पांडे को। और भक्त दर्शन ने कुमाऊं का नर केसरी कहा है बद्रीदत्त पांडे को। बद्रीदत्त पांडे को कुमाऊं का नर केसरी कहा है भक्त दर्शन ने, तो इसे भी आप जरूर याद रखिएगा। और इन्होंने कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक लिखी थी जेल प्रवास के दौरान। वर्ष भी आप याद रखिएगा, 1937 में जेल प्रवास के समय कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक की रचना की थी बद्रीदत्त पांडे ने। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जनजाति का संबंध महाभारत काल से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, माहीगीर। अगला क्वेश्चन, जौनसारी जनजाति के लोगों का सर्वाधिक निवास किस जनपद में है? देहरादून, अल्मोड़ा, नैनीताल या चमोली? तो जौनसारी जनजाति का सर्वाधिक निवास दोस्तों ये हो जाएगा आपका देहरादून। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। और जौनसारी जनजाति राज्य का दूसरा सबसे बड़ा समुदाय है, दूसरा, तो याद रखिएगा। और देहरादून जिले के चकराता, कालसी, त्यूनी, लाखामंडल क्षेत्रों में ये रहते हैं। इसी के अलावा टिहरी के जौनपुर में भी और उत्तरकाशी के कुछ क्षेत्रों में भी ये रहते हैं। और जौनसारी जनजाति के लोगों की जो मुख्य भाषा है वो है आपकी जौनसारी। और जौनसारी लोग अपने को पांडवों का वंशज मानते हैं, पांडवों का वंशज मानते हैं जौनसारी अपने आप को। और जौनसारी लोग तीन वर्गों में बटे हैं, तो तीन वर्ग आपके हो जाएंगे खसास, कारीगर और हरिजन। तो इसका आपको जरूर याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, किस जनजाति के लोग सर्वाधिक रूप से नैनीताल में पाए जाते हैं? तो ये हो जाएंगे आपके थारू। और उधम सिंह नगर क्षेत्रों में भी सर्वाधिक थारू ही आपको मिलेंगे, तो जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड में कौन सी जनजाति राजस्थान से आकर बस गई है? तो ये हो जाएगा आपका थारू, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर। और ये राज्य की या कुमाऊं क्षेत्र की सर्वाधिक आबादी वाली जनजाति है थारू। और ये उधम सिंह नगर और खटीमा, उधम सिंह नगर के खटीमा, नानकमत्ता, सितारगंज यहाँ पर निवास करते हैं। और थारू जनजाति ज़्यादातर आप देखेंगे उधम सिंह नगर तो हो गया, अगर उधम सिंह नगर जिला वाइज आपके ऑप्शन नहीं आता है तो आप तराई व भाबर क्षेत्र आंसर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस जनजाति में जाति प्रथा नहीं है? खस, चौमासू, गुजर या मोरध्वज? इसका राइट आंसर हो जाएगा खस, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा।
खस को दोस्तों अठारह में अठारह में खसों को शूद्र वर्ग में सम्मिलित किया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़रूर याद रखिए। अठारह में खसों को शूद्र वर्ग में सम्मिलित किया गया था। और इसी के अलावा घर जवाई रखने की प्रथा खसों में प्रचलित है। और किरातों के बाद दोस्तों उत्तराखंड में खस प्रजाति का उल्लेख मिलता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, भोटिया जनजाति द्वारा कमर के नीचे पहने पहनने वाले वस्त्र का नाम क्या है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी फुयोबेल। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हुड़का किस जनजाति का मुख्य वाद्य यंत्र है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा भोटिया। भोटिया जनजाति का मुख्य वाद्य यंत्र है हुड़का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति महासु देवता की पूजा करती है? तो ये हो जाएगा आपका जौनसारी, ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन, किस जनजाति के लोगों के लिए चैत्र नवरात्र का त्योहार सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है? तो ये माना जाता है बोक्सा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में संवत सन प्रतिपदा किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन नंबर सी चैत्र माह के प्रथमा। अगला क्वेश्चन, प्रदेश का संस्कृति एवं पर्यटन विभाग द्वारा संयुक्त आयोजित होने वाला उत्सव कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी ग्रीष्मोत्सव। अगला क्वेश्चन, सुरकुंडा उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो ये किया जाता है टिहरी गढ़वाल में, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा त्योहार थारू स्त्रियों का सर्वाधिक प्रिय त्योहार है? बिखौती, बाझर, भैरवाष्टमी या नाग पंचमी? इसका राइट आंसर हो जाएगा भाजर, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड में कौथिक कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मेले को, कौथिक कहा जाता है मेले को, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड के किस मेले का प्रारंभ भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन पर हुआ? तो ये हुआ आपका गोचर का मेला। गोचर का मेला का प्रारंभ हुआ पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन पर। अगला क्वेश्चन है, काशीपुर उधम सिंह नगर में किस त्योहार पर बाला सुंदरी देवी के मंदिर में बड़ा मेला लगता है? तो ये लगता है आपका ऑप्शन नंबर बी चैत्र नवरात्र। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड का प्रसिद्ध चैती का मेला कहाँ लगता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Kashipur Udham Singh Nagar, option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सोमनाथ का ऐतिहासिक मेला किस स्थान पर लगता है? द्वाराहाट, बागेश्वर, मासी या किच्छा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मासी, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, भुवनेश्वरी देवी मेला उत्तराखंड में कहाँ लगता है? तो ये लगता है आपके पौड़ी में। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, भुवनेश्वरी मेला लगता है पौड़ी में। सोमनाथ का ऐतिहासिक मेला मासी में लगता है और गोचर मेला चमोली। तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चनों को अच्छे से किए। तो ऐसे ही अपनी तैयारी करते रहिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो जय हिंद, जय भारत।